Kala Badala का मर्डर आपको याद होगा, इसी साल जनवरी में Kala Badala का मर्डर हुआ था, उसकी हत्या हुई थी। इसमें कई लोग पहले ही Arrest हो चुके थे, लेकिन अब Police ने इसमें एक और शख्स को गिरफ्तार किया है। उसका नाम है Sikandar Fauji. उसकी क्या दुश्मनी थी, वजह क्या थी, ये भी आने वाले दिनों में पता लगेगा। लेकिन इस वक्त डीएसपी धीरज कुमार थोड़ी देर बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और वो बताएंगे कि Sikandar Fauji को कैसे कैसे पकड़ा गया है। आपको बता दें कि Kala Badala खुद एक शूटर था और ये माना गया था उस वक्त भी कि गैंगवार के चलते उसकी हत्या हुई थी। संजू की भी रेकी हुई थी और रेकी के दौरान कुछ लोग Police ने पकड़े थे। उन्होंने बताया था कि इसमें Sikandar Fauji का हाथ है। Police ने अब Sikandar Fauji को गिरफ्तार कर लिया है। उसके पास से एक मैगजीन बरामद हुई है, कुछ कारतूस भी बरामद हुए हैं। आपको सीधे सुनाते हैं कि डीएसपी धीरज कुमार क्या बता रहे हैं इस मर्डर के बारे में।
आपको पहले भी बताया था कि एक सिकंदर उर्फ फौजी बकाया है, तो हमारी CIA 2 की टीम ने सिकंदर उर्फ फौजी को हमने राउंड अप किया था। वो पूछताछ के बाद विधि अनुसार उसको गिरफ्तार किया गया था। तो उसको पूछताछ के लिए कुछ हमने एमुनेशन बरामद करने के लिए उसने बताया था कि उसके पास एमुनेशन है, तो जिसके लिए माननीय न्यायालय से 3 दिन का रिमांड हिरासत Police मंजूर हुआ था, जिसमें उससे एक मैगज़ीन और 4 रौंद और बरामद हुए हैं। इसने ये बताया है पूछताछ में कि जो संजू की रैकी करवाई थी और जो असले हमारे को बरामद हुए थे पहले उन लड़कों से, वो इसी ने उपलब्ध करवाए थे। तो इसके खिलाफ और भी 4 मुकदमे इसके अलावा और भी दर्ज हैं, जिसमें इनकी गिरफ्तारी बकाया है। तो आगे की कार्रवाई के लिए उसके जो सीवी विधि अनुसार कार्रवाई चलेगी, उसमें भी इनकी गिरफ्तारी पूछताछ के बाद की जाएगी।
किस किस केस में शामिल है?
ये 4 केस हैं इसके।
दो बास के, दो बास के, एक भवानी खेड़ा, एक अपना सदर आस, एक सदर का, दो बास के और एक भवानी खेड़ा,
एक है ना अपना सदर का, 2 बास के और एक भवानी खेड़ा जिला भिवानी का केस है, जिसमें कार लूट का भी है एक और
तो मर्डर किया सर।
दो मर्डर के केस है।
दो मर्डर के।
एक नाजायज़ से। कहाँ से गिरफ्तार किया सर इनको?
ये सेक्टर 5 से, 5 ही है ना, सेक्टर 5, सेक्टर 5 से।
हाँ जी,
दो मर्डर के कौन से कौन से थे?
एक भवानी खेड़ा
एक तो भवानी खेड़ा का है,
और एक Kala Badala वाला बास।
एक Kala Badala वाला है।
भवानी खेड़ा में किसका मर्डर हुआ?
ये जो बड़सी मर्डर हुआ था उसमें इन्वॉल्व है ये।
बर्ची
खंडू खंडू नाम का बंदा।
Kala Badala वाले में कहानी क्या रही थी? क्या वो राइवलरी थी गैंग वार की किसकी?
नहीं, अभी अभी उससे पूछताछ करेंगे ना अलग से, किसका क्या क्या रोल आया था, क्या नहीं आया था रोल इसमें, क्या इसने रोल प्ले किया था।
दुश्मनी थी कोई Kala Badala की, या वो जानना चाहते थे वो लोग कि किस लिए मर्डर हुआ था, उसका वजह क्या रही?
नहीं, अभी पूछताछ जारी है सर।
नहीं, उसमें तो अभी पूछताछ करेंगे ना कि क्या इसका मकसद था, क्या इसका रोल था डिटेल में।
वारदात को अंजाम देने के बाद कहाँ कहाँ छिपा, मतलब ठिकाने कहाँ कहाँ?
ये ज़्यादातर वृंदावन साइड में रहा है।
तो सर फौजी क्यों कहते हैं कि आर्मी में काम करता था,
हाँ, आर्मी में काम नहीं करता, सर्विस करता था।
7 साल सर्विस,
तो वहाँ से क्या छुट्टी आ गई कैसे?
बाद में फिर इसको पेट में कुछ तकलीफ हो गई थी, इसने अपना इलाज भी करवाया था कैंट हॉस्पिटल में, आर्मी हॉस्पिटल में।
डिबार हुआ, डिस्चार्ज हुआ।
तो ये तो उसके अभी रिकॉर्ड हासिल करेंगे ना मिलिट्री से। तो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद फिर ये ड्यूटी पर नहीं गया था। जैसे भी आगे कोई तथ्य आता है, कोई और अपराधी जुड़ता है, तफ्तीश के आधार पर, सामने आए तथ्यों के आधार पर, तो उसके खिलाफ भी विधि अनुसार कार्रवाई की जाएगी।
Kala Badala मामले में कुल कितने गिरफ्तार हो चुके हैं सर, गिरफ्तारी अब तक?
5 गिरफ्तार करे सर।
नहीं,
वो अपने पास नहीं है, वह जींद CIA के पास है तफ्तीश,
वो तफ्तीश यहाँ नहीं हो रही, जींद हो रही है तफ्तीश, तो उसके बारे में मैं आपको जानकारी देने में असमर्थ हूँ।
जींद CIA के पास है, ट्रांसफर हो गई।
नहीं, वो तो यही हुआ था मर्डर।
इन्वेस्टिगेशन SIT बन रही है, CIA के पास गई हुई है जींद, वो फाइल या नहीं है।